Hello class fifth, welcome students. आज की वीडियो में हम आपका EVS का फिफ्थ चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं। That's name is come let's play games. आओ चलो खेल खेलें। ठीक है, गेम्स खेलने के बारे में, गेम्स के बारे में चैप्टर है। Let's start. In different parts of Rajasthan various games are played in different ways. Rajasthan के अलग अलग हिस्सों में अलग अलग तरीके के गेम्स अलग अलग तरीके से खेले जाते हैं, जैसे मारदारी, Sitoliya, gilli danda, hide and seek, catch catch etcetera are common games. ये कुछ कॉमन गेम्स हैं। Charbhar, Chopad, lion goat, Astha Changa etcetera games are played in houses, outside homes या फिर कंट्री यार्ड्स। ठीक है, ये गेम्स वो हैं जो घर में या फिर घर के बाहर बैठकर या आंगन में खेले जाते हैं। Games are also organised on particular festivals. Games कुछ विशेष फेस्टिवल्स पर भी ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। As in Mewar, Sitoliya is played on Makar Sankranti. जैसे कि मेवाड़ में सितोलिया गेम मकर संक्रांति पर खेला जाता है। Kites are flown in Bagad, Marwar and Dhundhar. ठीक है, इन, इन एरियाज में मक, काइट्स उड़ाने का खेल खेला जाता है मकर संक्रांति पे। तो ये फेस्टिवल पे ऑर्गेनाइज किए जाने वाले स्पेशल गेम्स हैं। Think and tell what games are played in your village. आपके गांव में कौन से गेम खेले जाते हैं। Which game do you like to play. आपको कौन सा गेम खेलना पसंद है। और which games are played by the elders at your home in your neighbourhood की आपके पड़ोस में या आपके घर में आपके बड़ों के थ्रू कौन से गेम्स खेले जाते हैं। Look at the following pictures and discuss about them. Table tennis, hockey, chess. बाकी देखते हैं आगे क्या कौन से गेम्स हैं। Let's start. Wrestling, archery, cricket और बिलियर्ड्स और स्कीइंग। ओके, अब हम इनके बारे में थोड़ा देखते हैं क्या पूछा गया है। Let's start. Which games are being played in the above pictures. Above pictures में कौन से गेम खेले जा रहे हैं। How many players are there in a table tennis. Table tennis में कितने प्लेयर्स होते हैं। Which games are played outdoors in the ground. कौन से गेम्स बाहर ग्राउंड में खेले जाते हैं। Which games are played indoors in the room. कौन से गेम्स ऐसे हैं जो इंडोर यानी अंदर, घर के अंदर या रूम के अंदर खेले जा सकते हैं। ठीक है। When more than one player play together, a feeling of cooperation develops among them which is known as sportsman spirit. जब एक से ज़्यादा players, more than one player, एक से ज़्यादा प्लेयर्स जब एक साथ खेलते हैं तो उनके अंदर कोऑपरेशन की जो भावना होती है वो डेवलप होती है। ठीक है, और इसे क्या कहा जाता है? स्पोर्ट्समैन स्पिरिट कहा जाता है। Games which are played in the ground are called outdoor games. जो गेम्स ग्राउंड में खेले जाते हैं उन्हें आउटडोर गेम्स कहते हैं। And the games which are played in closed areas, rooms are called indoor games. और ऐसे गेम्स जो कि बंद एरिया में या कमरों में खेले जाते हैं उन्हें इंडोर गेम्स कहते हैं।
Since Doordarshan had started to telecast kabaddi matches these days, this game is becoming popular. अभी कुछ दिनों से दूरदर्शन क्या कर रहा है, कबड्डी के मैचेस को टेलीकास्ट करना शुरू कर रहा है। These days इन दिनों ये गेम बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है। Children are seen playing kabaddi in street grounds. बच्चों को गलियों के मैदानों में, गलियों में, मैदानों में क्रिकेट कबड्डी खेलते हुए देखा जा सकता है। At some places they are seen playing cricket also. कुछ स्थानों पर तो उन्हें क्रिकेट खेलते हुए भी देख सकते हैं। Cricket is played on a large ground but children are seen playing in a small plots also. Cricket वैसे तो एक बड़े ग्राउंड में खेला जाता है, लेकिन बच्चों को आप स्मॉल प्लॉट्स में भी यानी छोटे एरियाज में भी ये गेम खेलते हुए देख सकते हो। Nowadays people have become quite aware of their health. इन दिनों लोग अपनी हेल्थ को लेकर भी कुछ जागरूक हो रहे हैं। Hence yoga is also becoming more and more popular. और इस वजह से योगा क्या हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध हो रहा है। Now come let's know some facts about yoga also. चलिए अब हम योगा के बारे में भी कुछ फैक्ट्स जान लेते हैं। स्टार्ट। ये है सूर्य नमस्कार, वेरियस फेजेस ऑफ सूर्य नमस्कार। ठीक है, सूर्य नमस्कार में ये सारे फेजेस होते हैं, कैसे शुरुआत और कैसे एंडिंग। अब हम देखते हैं इसके बारे में। The origins of yoga have been speculated to date back to pre Vedic Indian traditions. जो मूल आधार है योगा का, उसका अंदाज़ा हम प्री वैदिक यानी कि पुराने वैदिक इंडियन ट्रेडिशन से लगा सकते हैं, यानी तब से योगा चला आ रहा है। Practice of yoga is mentioned in the Rigveda but most likely developed around the sixth and fifth century B C E. वैसे तो योगा की प्रैक्टिस के बारे में ऋग्वेद में भी मेंशन किया गया था, लेकिन ज़्यादातर इसे इसका डेवलपमेंट कब हुआ, सिक्स्थ और फिफ्थ सेंचुरी बी सी ई में जाकर इसका ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ। See these pictures. Practice some asanas according to the instructions given by teachers as. ठीक है, uh, इन टीचर्स को देखकर उन आसन्स की प्रैक्टिस करनी है, वो भी टीचर्स के थ्रू जो इंस्ट्रक्शंस दिए जाएं उनके अकॉर्डिंग, जैसे ताड़ासन, पद्मासन, पवन मुक्तासन, सूर्य नमस्कार। This is a combination of several asanas. ये सूर्य नमस्कार जो होता है ये बहुत सारे आसन्स का कॉम्बिनेशन होता है। पतंजलि ऋषिज अष्टांग योग इंक्लूड्स यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धर्म और ध्यान एंड समाधि। ये सब क्या है उसके आठ आसन हैं। ठीक है, ये इसकी आठ अष्टांग योग है जिस इसके अंदर पतंजलि ऋषि ने इनको इंक्लूड किया है। Meditation is very necessary for all round development of students. Students के अंदर सारे राउंड्स को डेवलप करने के लिए मेडिटेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, यानी ध्यान करने की, चिंतन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। It develops an art of living. ये हमारे अंदर जीने की एक कला को डेवलप करता है। It develops a positive outlook towards life. ये हमारे अंदर जीवन के प्रति एक पॉजिटिव आउटलुक बताता है हमें। ठीक है, जीवन के प्रति हमें एक सकारात्मक सोच देता है। Yoga is also helpful for physical, mental, intellectual and spiritual development. Yoga जो है वो शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, बौद्धिक रूप से और आध्यात्मिक डेवलपमेंट, आध्यात्मिक विकास के लिए भी बहुत ज़्यादा यूजफुल है।
How do you feel after doing yogasana during the prayer assembly? आप प्रेयर असेंबली में योगासन करने के बाद कैसा महसूस करते हो? If you have any experience about yoga education discuss in the class. अगर आपको योगा एजुकेशन का कोई एक्सपीरियंस है तो इसके बारे में आपको क्लास में डिस्कस करना है। Why should we go, why should we do yoga? हम योगा क्यों करते हैं? Do you know Swami Vivekananda had said, first of all our yogasters, our youngsters should be made physically strong. क्या आपको पता है कि स्वामी विवेकानंद कहते थे कि सबसे पहले हमारे युवा लोगों का फिजिकली स्ट्रांग होना ज़रूरी है। Yoga and games make our body strong, healthy and beautiful. Yoga और गेम्स हमारे शरीर को मजबूत, हेल्दी और ब्यूटीफुल बनाते हैं, along with providing us entertainment, और इसके साथ साथ हमें एंटरटेनमेंट भी प्रोवाइड करवाते हैं। Due to efforts of the government of India, lakhs of people from many countries celebrated Yoga Day on 21st June 2015 by doing asanas of yoga. भारतीय गवर्नमेंट यानी इंडियन गवर्नमेंट के एफर्ट्स के चलते लाखों लोग पूर्व में बहुत सारे देशों में लाखों लोग 21 जून 2015 से क्या करते हैं, योगा डे सेलिब्रेट कर रहे हैं। By doing asanas of yoga, yoga के काफ़ी सारे आसन्स को करके वो योगा डे सेलिब्रेट करते हैं। These days many foreigners, foreigners have started coming to India to learn yoga. इन दिनों बहुत सारे विदेशी लोग योगा सीखने भारत आ रहे हैं। They, the United Nations Organization has declared 21st June as the International Yoga Day. United Nations Organization ने 21 जून को पूरा, पूरे वर्ल्ड में इंटरनेशनल योगा डे के रूप में उसे डिक्लेयर कर दिया। यानी 21 जून को क्या होगा, इंटरनेशनल योगा डे के रूप में मनाया जाएगा 21 जून को। There are various compound words containing yoga in Sanskrit. Yoga जो एक वर्ड है उसके अंदर बहुत सारे कंपाउंड वर्ड्स मिले हुए हैं, संस्कृत लैंग्वेज का वर्ड है। Yoga can take on meaning such as contact, connection, method, application, union, addition and performance. ठीक है, इन सब का मीनिंग योगा से बनता है। योगा के अंदर ये सब मीनिंग समाहित हैं। जैसे आगे है think and tell, which game do you play, आप कौन सा गेम खेलते हो। Why should we play games, हमें गेम, हमें गेम क्यों खेलने चाहिए। How do you feel watching games, आप गेम्स देखते टाइम कैसा फील करते हो। Along with entertainment games make us healthy and beautiful. Entertainment के साथ साथ गेम्स हमें हेल्दी और ब्यूटीफुल बनाते हैं। Along with intellectual and physical development games make us disciplined. हमारे बौद्धिक और शारीरिक विकास के साथ साथ गेम्स हमें डिसिप्लिन भी बनाते हैं, यानी हमें नियम सिखाते हैं, अनुशासन सिखाते हैं। With feeling of companionship and cooperation games develop zeal and joy. हमारे अंदर कंपेनियनशिप और कोऑपरेशन, एक दूसरे का साथ देने की भावना गेम्स डेवलप करते हैं और साथ में हमारे अंदर जील और जॉय का भी डेवलपमेंट होता है, यानी आनंद और उत्साह का डेवलपमेंट होता है। By teaching to struggle, be confident and win, games make our life beautiful. By teaching to struggle, मेहनत करके सीखने से और बी कॉन्फिडेंट बनने से और जीतने से games make our life beautiful. और इस तरीके से ये सब चीज़ें सिखाकर गेम्स हमारे जीवन को क्या बनाते हैं, ब्यूटीफुल बनाते हैं। Okay, अब हम पढ़ते हैं ब्रीथ वेरिएशन के बारे में, यानी कि हमारी सांस लेने में विभिन्नता, हमारी जो सांस लेने की जो प्रोसेस है उसके अंदर अलग अलग तरीके कैसे होते हैं। जैसे games require running and jumping, games के अंदर दौड़ने की और जंप करने की ज़रूरत होती है। Breath becomes faster on running, दौड़ते समय क्या हो जाता है, ब्रीथ हमारी जो सांस लेना की जो टाइमिंग है वो क्या हो जाती है, सांस फास्टर हो जाती है, ठीक है। Sit silently and breathe normally, चुपचाप आराम से बैठिए और नॉर्मली अपना सांस लेने की प्रक्रिया जारी रखिए। Take your hand near your nose and feel the breath, अब अपने हाथ को अपने नाक के नज़दीक ले जाकर अपनी ब्रीथ को महसूस कीजिए। At your place jump ten to twelve times, now take your hand near your nose and feel your breath. अब आप एक ही जगह पे दस से बारह बार जंप करिए और फिर अपने हाथ को अपने नाक के पास ले जाकर अपनी ब्रीथ को फील करिए, ठीक है। Find out and tell, when did you feel your breath warm and cool. आप अपनी सांस में गर्माई और ठंड कब महसूस करते हो, गर्म और ठंडा कब महसूस करते हो। Blow three to four times in an empty glass, notice what happened this time. एक खाली ग्लास में तीन से चार बार मतलब सांस लेना है और छोड़ना है। Notice what happened this time, notice करो कि इस समय क्या हुआ। Bring a mirror close to your mouth and blow three to four times, see what happened this time. एक मिरर को अपने माउथ के पास ले जाकर उसमें तीन से चार बार आपको ब्लो करना है, यानी ब्रीथ करना है और फिर देखना है कि उसमें क्या होता है, इस समय क्या हुआ। You saw that the mirror got blurred because our breath contains moisture which gets stuck on cool surface. हम आप देखोगे कि मिरर के ऊपर क्या हो जाता है, मतलब गीला हो जाता है मिरर, क्योंकि हमारी सांस के अंदर क्या होती है, मॉइस्चर्स होती है, नमी होती है। Get stuck on cool surface, जो कि एक ठंडे सरफेस पे जाके रुक जाती है। और blow works for us in several ways, हमारी जो ब्लो है, सांस लेने की जो क्षमता है वो हमारे लिए अलग-अलग तरीके से काम करती है। Think and tell, is fire possible by blowing? क्या ब्लोइंग की वजह से फायर पॉसिबल है? Can fire be extinguished by blowing? क्या ब्लोइंग की वजह से फायर को ख़त्म भी किया जा सकता है, बुझाया जा सकता है? Which musical instrument is played by blowing? क्या कोई इंस्ट्रूमेंट, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट ब्लोइंग के थ्रू बजाया जा सकता है? ठीक है, तो ये हैं Pandit Hariprasad Chaurasia playing flute by blowing. ठीक है, तो इस तरीके से जब हम फूंक मारते हैं अपने सांस की वजह से, ब्रीथिंग की वजह से, तो उससे ये फ्लूट बजती है। ओके, अब हम देखते हैं next, let's do it. Take an empty reel of thread. एक खाली जो रील होती है धागे की, उसको लेना है। Cover on cover one of its ends by pass pasting a paper. इसको, इसका जो एक एंड है उसे पेपर चिपका के बंद करना है। Make a small hole near this closed end. इस बंद एंड के तरफ एक छोटा सा होल बनाना है उसके पास में। Put a small round reel piece on the hole and blow from the other end of the reel. एक स्मॉल राउंड रील इसके अंदर, पीस के इस होल के अंदर डालना है और फिर उसे दूसरे साइड से ब्लो करना है। सी what happens, देखना है कि क्या होता है। Find out and tell.
Sit calmly and breathe. आराम से बैठना है, सांस लेना है। Look at your watch and count your breath that how many times your you breathe in a minute. फिर आपको वॉच देखनी है और काउंट करना है कि आप एक मिनट में कितनी बार सांस ले रहे हो, कितनी बार ब्रीथ कर रहे हो। Do this activity along with your classmates also. इस एक्टिविटी को अपने क्लासमेट्स के साथ भी कर सकते हो। Take two to three rounds of your school ground running. आपको अपने स्कूल ग्राउंड के दो से तीन राउंड लगाने हैं, दौड़ना है। Now count your breath in a minute. फिर एक मिनट में अपनी ब्रीथ काउंट करना है। What difference did you notice? आप क्या डिफरेंस नोटिस करोगे? Did breathing rate decrease और इंक्रीज? क्या आपका ब्रीथिंग रेट बढ़ा या कम हुआ? A healthy person breathes fifteen to twenty times in a minute. एक हेल्दी पर्सन की जो ब्रीथिंग होती है वो पंद्रह से बीस बार होती है एक मिनट में। और breaths become faster than we walk, fast run, play etcetera. हमारी जो ब्रीथ्स है वो क्या हो जाती है, फास्टर हो जाती है जब हम तेज़ दौड़ते हैं, चलते हैं या फिर खेलते हैं। Take an inch tape and measure your chest. एक इंच टेप लेना है और अपनी चेस्ट को मेजर करना है। Now inhale strongly and ask your friend to measure your chest. अब बहुत स्ट्रांगली मतलब सांस को अंदर खींचकर फुलाना है अपनी चेस्ट को और फिर मेज अपने फ्रेंड को अपनी चेस्ट को मेज़र करने के लिए कहना है। Also measure the chest of other classmates the same way. इसी तरीके से बाकी क्लासमेट्स की भी मेजरमेंट करनी है। Do chest inflate due to air collected inside by inhaling strongly. क्या हो जाता है, आ, सांस को स्ट्रांगली अंदर लेने से एयर कलेक्ट हो जाती है उसके अंदर, अपनी चेस्ट के अंदर, ठीक है। इस तरीके से क्या हो जाता है, वो फुलावट की वजह से और उसको आप उसके अंदर डिफरेंसेस नोटिस करते हो, ठीक है। At the end sing these lines in the class in tune. Games drive weakness away, make health beautiful. Games teach us many skills, remove difference of color and race. Games hug all. Game क्या करता है, वीकनेस को दूर भगाता है, हमें हेल्दी और ब्यूटीफुल बनाता है, हमें बहुत सारे स्किल्स सिखाता है, हमारे अंदर जो रंग और रेस का जो डिफरेंस है उसे दूर भगाता है और गेम सबको गले लगाता है। यानी गेम्स के अंदर कोई डिफरेंसेस नहीं होते, सब लोगों को गेम खेलने का मौका दिया जाता है। These are some excellent players who have made us proud by their achievements, ठीक है। यहाँ पर कुछ एक्सीलेंट प्लेयर्स हैं जिन पर हमें उनके अचीवमेंट्स की वजह से उन पर बहुत ज़्यादा प्राउड होता है। जैसे स्विमिंग में कौन है, भक्ति शर्मा एंड विधावल खड़े, विधावल खड़े। आर्चरी में है लिम्बा राम और दीपिका कुमारी। बॉक्सिंग में है मैरी कॉम, विजेंद्र सिंह और क्रिकेट में Sachin Tendulkar, Virat Kohli etcetera. Out of these in which games do you have interest, discuss. इनके अलावा जिस गेम में आपको इंटरेस्ट है उसके बारे में भी आपको डिस्कस करना है। So chapter students, thanks and have a nice day.